कुछ images में आपको जो selection करना होता है उसका base या तो बिल्कुल light होता है यानि कि high brightness होता है या फिर बिल्कुल dark होता है उधारन के लिए हम इस image में इस मिनार को और इन पेड़ों को select करेंगे या फिर इसको inverse करके हम यहां पे sky को select करेंगे तो इस प्रकार के images में आप brightness को use में ले सकते हैं अपने selection के लिए तो हम यहां पे trace hold command के साहिता से इस image को select करेंगे तो सबसे पहले तो हम यह image है इसके copy बना लेता है क्योंकि हम जो भी यहां पे करेंगे उससे हमारी जो यह original image है यह safe रहनी चाहिए तो हम यहां पे इसको click करके यहां पे create new layer icon पे drag करेंगे तो इस प्रकार से इसकी एक copy बन जाएगी अब हम इस image की यह जो background copy हमने बनाई है इसकी opacity को 50% पे set कर देते हैं यह हम अभी जानेंगे कि हमने यह 50% पे set क्यों की है अब हम image menu में जाते हैं और adjustment menu है यहां पे आपको trace hold command पे click करना है तो इस प्रकार से यह trace hold command आपको दिखाई देने लग जाएगी हमने यहां पे यह जो background copy बनाई है इसकी opacity 50% इसलिए set की है ताकि यह जो हम selection करना चा रहे हैं इसमें इस image के through आर पार देख सके कि हमारा selection कहां तक बैट रहा है और कहां तक गलत है तो यहां पे हम देख पा रहे हैं कि हमारी image में यह जो trace hold है जिसरे black और white tone को ही दिखा रहा है जो dark area है उनके लिए black tone ढिखाएगा और जो light area है या bright area है उनके लिए white tone ढिखाएगा तो हमें जो इसका selection करना है तो इस image को इस प्रकार से black and white tone पर set करना है कि हमारा जो selection है या तो वो बिल्कुल dark रहे या भिर बिल्कुल light रहे मतलब या तो बिल्कुल black रहे या बिल्कुल white रहे तो हम यहां पर इस प्रकार चे अपने image के आर पार देख पा रहे हैं कि जैसे हम इसे left side में drag करते हैं तो यह white area होता जाता है और अगर हम इसे right side में drag कर करते हैं तो इस प्रकार से यह black होता जाता है तो इस प्रकार से हम यहां पर selection को choose कर सकते हैं यहां पर यह perfect दिखाई दे रहा है यह जो sky है यह बिल्कुल white में दिखाई दे रहा है और जो हमको selection करना है यह dark यानि कि black color में दिखाई दे रहा है इसके बाद हम okay प्रेस करते है उके प्रेस करने के बाद में अब हम इस यह जो image है इसकी जो opacity है इसको 100% पर सेट करते हैं तो 100% पर सेट करके आप देख पा रहे हैं कि यह जो आपका selection है यह बिल्कुल black दिखाई दे रहा है और यह जो आपका deselected area है यह बिल्कुल white दिखाई दे रहा है अब हम channels panel पर जाएंगे और यहाँ पर load channel edges selection पर क्लिक करेंगे इस प्रकार से यह जो हमारा darker area है यह बिल्क एरिया है वो select हो जाता है आप चाहें तो इस selection को inverse कर सकते हैं जैसे कि इस वक्त इसकाई select है हमको इसकाई को select नहीं करना है हमको इस मिनार और यह जो पेड है इनको select करना है तो यहाँ पर हम select menu में जाएंगे और inverse पर क्लिक करेंगे और अब हम यह जो हमने background copy बनाई थी इसको delete कर सकते हैं इस परकार से हमने trace hold command की साहिता से इस image से इस मिनार और इन पेड़ों को select कर लिया है Ctrl J बटन दबा कि आप इसकी copy बना सकते हैं और इसे background layer को आप ओप करके देख सकते हैं कि हमारा selection किस प्रकार से एक layer के रूप में convert हो गया अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल सब्सक्राइब करें वीडियो को like और share करें करें वीडियो अगरा है